हम छुरू गड़ते हैं हमारा पहला टौपिक कॉ सब्से पहले, नुटिटी कहाँ ? कॉ सब्सक्राइस में होता है ? उसकर एक सबू...? सब एक सबψी पहले हम देखते हैं... दिखिए दो तरिके कॉन्टिटी होती है एक कॉनसी कॉन्टिटी होती है ? स्केलर फंक्शन जिसको हम बोलते हैं यह स्केलर कॉंटिटी दूसरे क्या होते हैं वेक्टर फंक्शन क्या होते हैं वेक्टर फंक्शन उनको और किस नाम से में बोलते हैं वेक्टर कॉंटिटी क्या होगी एक होगा स्केलर फंक्शन जिसे हम बोलते हैं स्केलर कॉंटिटी ए those function which which have only magnitude which have only magnitude are known as are known as scalar function ठीक है ऐसे function जिनके पास सिबस्ट क्या होता है magnitude होता है उनको क्या बोलता है scalar function जिसे example में लिख दिया phi is equal to X² YZ और हम नहीं लिख दे जिसे माल लिज्वाई एफ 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 फंक्षन है 3X² 2X plus 3, FX का function x का function है इस तरीके से 3X² plus 2X plus 3 आप देखरो हो यहाँ पर इसे बहुत सिब क्या है magnitude की बाते हो रही है किसकी बात ही हो रही है मैं इंटूट आप एक्स की कुछ वैल्यू रब्द होगे यहां एक्स वाई और जेटीनों की कुछ वैल्यू रब्द होगे रिस्पांडिंग कुछ नो कुछ क्या आ जाएगा मैगनिटूड ऐसे फंक्शन को क्या बोलते हैं स्केलर फंक्शन ठीक है और स्केलर फंक्शन क्रेस्पांडिंग जो आपको कॉंडिटी होते हैं स्केलर कॉंडिटी अगर बात करें स्केलर कॉंडिटी किसकी बात करें स्केलर कॉंडिटी तो स्केलर कॉंडिटी के एक्जांपल क्या हो गए जैसे हमारा टेंप्रेचर तेंप्रेचर आप जानते हो temperature के आपको भी ऐसे बोलते हो कि भाई पूरब दिसा में 30 degree Celsius ऐसा तो नहीं होता न temperature जो है वो fix है magnitude सी भी उसका बताते हो for example जैसे हो गया distance क्या हो गया मेरा distance, speed यह सब कैसी quantity हो गई scalar quantity हो गई corresponding जो function उसको denote करेगा scalar quantity को जो function में करेगा उसे हम क्या बोलेंगे इसके दर function अब आते है वेक्टर function पर ठीक है वेक्टर function क्या है तो दोस function दोस function which have those function which have which have magnitude which have magnitude as well as direction are known are known as vector function उन्हें क्या बोलते हैं vector function ऐसे function जिसके अंदर magnitude भी हो और साती साथ क्या हो direction भी हो उन्हें हम क्या बोलेंगे vector function और वो जो quantity है उसको हम क्या बोलेंगे vector quantity जो quantity है उसे हम क्या बोलेंगे vector quantity इसका example जैसे हम समाल लेते हैं माले जी लिखा है ए vector लिखा है ए एक्स आई-कैप ए-वाई-जे-कैप और ने-जे-जे-कैप यहां देख रहे हैं रिखिए function किसका है आई-कैप भी है जे-कैप भी है और के-कैप भी है मतलब magnitude के साथ साथ क्या है डारेक्शन भी है एक और example ले लेते माले लेते बी वेक्टर लिखा है थ्री आई-कैप प्लस टू जे-कैप माइनस 5 आप देख रहे हैं यहां पर 325 यह सब क्या है सब मैगनिट्यूड है और आई-जे-कैप हमारी डारेक्शन है तो इसके अंदर क्या मैगनिट्यूड भी है संग में क्या है डारेक्शन भी है तो ऐसी हमने रखता है एक यह लगता है और बात करें वेक्टर फंक्शन टीये buck तो उसको इसको नॉर्मरी जिनोट करता है एक एरो से यह जो एरो है यह बताता है यह कैसा function है vector function vector function की बात करें तो यह दो चीज़ से मिल के बनता है एक तो क्या होता है magnitude और एक क्या होती है direction बात करें मेरे एक वेक्टर फंक्षन की आप देखिए बच्चों ऐसे नोट बना लिजेगा आराम से नोट भी आप कैसे क्लीम देएंगे आप बोलोगे तो मैं इसकी फोर्टो भी खीच के आप चाहो तो ऐसे लास्ट में जब मैं पढ़ा दो तो ऐसे कर लूँगा तो आप फोर्टो खेश देगा ना ताकि नोर भी प्रापर हो जाएंगे तो बात करें वेक्टर की तो वेक्टर के अंदर दो चीज़े होती है एक तो क्या होता है मैगनीट्यूड ना एक क्या होता है मैगनीट्यूड एक क्या होती है डारेक्शन ऐसी चीज़ क्या बोलते है वेक्टर कॉन् इसके अंदर magnitude भी है और direction भी है तो आज हमने इतना पड़ा अब इसके बाद अगले lecture में हम देखेंगे की वेक्टर को किस तरीके से उसके components में डिवाइट किया रहा है तो यह रही आपकी आज की पोटो नोट्स की आप ले सकते आराम से screens और ओके बाई बाई मिलते हैं अगले वीडियो में